Hello friends, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम लेके आए हैं सेकंड चैप्टर, आपकी जो snapshot बुक है class 11th की, उसका सेकंड चैप्टर है the summer of the beautiful white horse, जिसको लिखा है विलियम सैरोयन ने। अब इसमें कुछ कैरेक्टर हैं हमारे। यदि हम इसके ऑथर की बात करें तो ऑथर है हमारे विलियम सैरोयन, और इसका जो नैरेटर है, नैरेटर है इसका हमारा अरम। और इसमें हमारे कुछ कैरेक्टर है। सबसे पहला यदि हमारा कैरेक्टर है वो है मुराद। मुराद के बाद आता है अरम, अरम के बाद आता है जॉन बायरो, जॉन बायरो के बाद आता है हमारा अंकल खुसरो। यदि हम मुराद की बात करें तो मुराद एक थर्टीन इयर्स ओल्ड बॉय है और ये अरम का कजन है। इसके साथ साथ इसको माना गया है कि ये फैमिली का क्रेजी इनहेरिटर है। या दूसरा, इसको हॉर्स राइडिंग का बड़ा शौक है। इसके बाद आता है अरम। अरम की बात करें तो ये नाइन इयर्स ओल्ड कजन है किसका? मुराद का। और ये गैरोघलेनियन ट्राइब से क्या करते हैं? बिलोंग्स करते हैं। इसके बाद यदि समझने की कोशिश करें तो ये हमारे चैप्टर का नैरेटर भी है। आफ्टर डेट आते हैं हमारे कौन? जॉन बायरो। जॉन बायरो की बात करें तो वो ये रियल ओनर है हॉर्स का, जो व्हाइट हॉर्स है उसका असली ओनर है, और इसका जो घोड़ा है कुछ महीनों से क्या है, गायब है। आफ्टर डेट आते हैं अंकल खुसरो। अंकल खुसरो अरम और मुराद के चाचा हैं और ये परिवार के सबसे ज़्यादा क्रेजी पर्सन माने गए हैं और ये शॉर्ट टेम्पर भी है। शॉर्ट टेम्पर के साथ साथ ये आपके रेस्टलेस पर्सन भी। शॉर्ट टेम्पर का मतलब होता है जिसको जल्दी गुस्सा आ जाता है, और उसके साथ और रेस्टलेस का मतलब होता है जो बेचैन इंसान होता है, हर टाइम बेचैनी लगी रहती है। तो इस चैप्टर की जो शुरुआत होती है वो ऐसे होती है, तो अरम है वो अब बड़ा हो चुका है और बड़ा होने के बाद जो अरम है अब वो बड़ा हो चुका है और वो अपने बचपन की एक बात हमें बताना चाहता है, तो उसको एक एक्सपीरियंस याद आता है। तो पहली बात हम क्या समझे कि अरम को एक एक्सपीरियंस याद आता है और अरम को क्या एक्सपीरियंस याद आता है, इसको समझते हैं। तो एक समर मॉर्निंग की बात थी, क्या थी? Summer morning. समर मॉर्निंग में क्या था, सुबह के चार बजे, कितने बजे? सुबह के चार बजे अरम जो है अपने घर में सो रहा था। तो अचानक से कौन उसको टैप टैप की आवाज़ सुनाई देती है, ऐसे ऐसे आवाज़ सुनाई देती है अपने जो रूम है उसकी विंडो पर। और जब वो खोल के देखता है विंडो को तो उसको कौन दिखाई देता है? उसको मुराद दिखाई देता है। और जैसे वो मुराद को देखता है तो अपनी आंखें ऐसे मलने लगता है, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा वो सरप्राइज्ड हो जाता है, उसको यकीन नहीं होता कि जो मुराद है वो आज एक वाइट हॉर्स पर बैठा हुआ है, और वाइट हॉर्स जो कि उनकी औकात से बाहर की बात थी कि वे कभी भी जिंदगी में इतना महंगा घोड़ा या ऐसा घोड़ा नहीं कभी खरीद सकते, क्योंकि वे एक ऐसे परिवार से संबंधित थे जो, जो हमेशा से क्या रहा, पॉवर्टी स्ट्राइकन रहा। अब बात करते जैसे वो देखता है और उससे पूछता है ये घोड़ा किसका है, कहाँ से लाया, कहाँ से लेके आया घोड़ा, तो वो उस बात को इग्नोर कर देता है। कौन? मुराद इग्नोर कर देता है और अरम से कहता है अगर तुझे हॉर्स राइडिंग करनी है झट से तैयार होके नीचे आ जा। अब यहाँ पे जो अरम था उसके अंदर भी हॉर्स राइडिंग करने की इच्छा थी, इसलिए वो सोचता है चलो भाई आ जाता है। लेकिन वो एक बात सोचता है, क्या सोचता है, अपने आप ही एक कंक्लूजन निकालता है कि चोरी तब तक नहीं कह सकते जब तक हम इसे बेचने के पर्पज से नहीं चुराते, हमने तो इसको हॉर्स राइडिंग के लिए चुराया, इसलिए वो बाहर आ जाता है। दोनों भाई घोड़े पर बैठकर निकल पड़ते हैं खेतों की तरफ।
जब ये खेतों की तरफ निकल पड़ते हैं तो अभी हम इसके थोड़े फैमिली के बारे में समझ लेते हैं। ये है गैरोघलेनियन ट्राइब, और जो गैरोघलेनियन ट्राइब है वो अपनी ओनेस्टी के लिए फेमस है। किसके लिए फेमस है वो? ओनेस्टी के लिए फेमस है। और इन्होंने कभी भी किसी का एक पैसे का भी, या कह सकते हैं एक रुपए का भी लाभ नहीं उठाया, हमेशा ये अपनी ओनेस्टी के लिए फेमस रहे। और ये गैरोघलेनियन ट्राइब है और ये पॉवर्टी स्ट्राइकन है, शुद्ध गरीब है ये, लेकिन शुद्ध गरीब जितने ज़्यादा ये गरीब है उतने ज़्यादा ये क्या है, ईमानदार भी है। अब हुआ ये हमेशा से ऐसे नहीं थे, एक बार सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद इनकी ऐसी हालत हुई क्योंकि इनको अपना जो जगह है उसको छोड़ना पड़ा, जिसके बाद ये क्या हो गए, गरीब हो गए। लेकिन फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, हम ये बहुत ज़्यादा ऑनेस्ट हो चुके हैं। और इसी फैमिली से कौन संबंधित है, अरम और मुराद, ये इसी फैमिली के हैं। इस जब इनके पास पैसे नहीं है तो घोड़ा कहाँ से आएगा, इसलिए मुराद ने वो घोड़ा चुराया है। तो जब अरम उससे पूछता है दोबारा से, अच्छा ये तो बता दे, जब वे उस पर बैठ के चल रहे होते हैं खेत की तरफ गए, अब तो बता दे किसका है घोड़ा, तो वो उसको इग्नोर कर देता है बिल्कुल। अब बात करते हैं ये रहते कहाँ हैं। एक वैली है, क्या है, एक वैली है। इस वैली का नाम है सैन जैक्विन वैली। क्या है, सैन जैक्विन वैली। इस वैली का नाम है सैन जैक्विन वैली। और इस सैन जैक्विन वैली में एक, एक गांव है, टाउन कह सकते हैं, गांव कह सकते हैं, ये गांव है। और इस गांव में एक जगह है वॉलनट अवेन्यू। क्या है, वॉलनट अवेन्यू। इस वॉलनट अवेन्यू में कौन रहते हैं, इस वॉलनट अवेन्यू की पेरीफेरी पर, कहाँ पर, पेरीफेरी पर, या कह सकते हैं ये गांव है, गांव की सीमा पर कौन रहते हैं, ये, ये ट्राइब रहती है। अब जैसे गांव है, गांव के अंदर ये तो क्या हो गए, मकान हो गए सीमेंट से बने हुए, और इधर क्या हो गए, ये खेत हो गए। खेत के और गांव की जहां पर सीमा जुड़ती है, जहां पर बाउंड्री लगती है, ये वहां पर रहते हैं। तो इस साइड खूब क्या है, खेती खेत है। लेकिन यहाँ पर जो खेती होती है ना, वो ग्रेप्स की खेती होती है, वाइन यार्ड की खेती होती है चारों तरफ यहाँ पर सबसे ज़्यादा। तो ये अपना सुबह चार बजे उठे दोनों इधर चले जाते हैं और कुछ देर तक अपना हॉर्स राइडिंग करते रहते हैं, दोनों बैठकर सीटी बजाते रहते हैं, गाना गाते रहते हैं, बड़ा इनको मजा आता है। कुछ देर बाद, लगभग थर्टी मिनट्स के बाद ये अपना नीचे उतर जाते हैं और फिर मुराद कहता है भाई मैं तो अपना अपने आप अकेला इस घोड़े को दौड़ा कर देखूंगा, अकेला हॉर्स राइडिंग करूंगा। इसलिए जो मुराद है जैसे ही अपना घोड़े पर बैठता है उसको किक लगाता है, किक लगाते ही घोड़ा अपना भागने लगता है। लगभग पंद्रह मिनट तक वो घोड़े को दौड़ा कर लाता है रास्ते पर, जो उनका रास्ता था उस पर अच्छे से दौड़ता है, अच्छे से भगा के लाता है, हॉर्स राइडिंग बेहतरीन मजे में करता है और वापस आ जाता है। आने के बाद अब टर्न था किसका, अरम का। लेकिन अरम कुछ भी नहीं जानता था कि कैसे हॉर्स को हैंडल किया जाता है, कैसे क्या किया जाता है, उसको कोई नॉलेज नहीं थी। बट जैसे ही उसने मुराद को देखा कि जो मुराद है वो तो बड़ा अच्छा हॉर्स राइडिंग करता है और उस, और मुराद को पता भी है how to control a horse. But Aram उसकी कॉपी करने के लिए जैसे ही हॉर्स पर बैठता है, बैठने के बाद जैसे ही उसको किक लगाता है, हील मारता है, अपनी एडी की चोट मारता है घोड़े को, तो घोड़ा क्या करता है, घोड़ा एकदम से आगे अपने पैर उठाता है, यानी हिंड लेग पर खड़ा होता है। हिंड लेग होता है पिछले पैर, पिछले पैरों पर खड़ा होकर वो दौड़ने लगता है। लेकिन उसको इस रास्ते पे जाना था, किस पर जाना था उसको, इस रास्ते पर जाना था, बट वो रास्ते पे ना जाके वो कहाँ पर, इन फील्ड्स में चला जाता है, वाइन यार्ड में, खेतों की तरफ घुस जाता है। कुछ ही क्या थी? कुछ ही वाइन्स, वाइन यार्ड की कुछ ही गज की दूरी तक जाता है और उसको नीचे फेंक देता है। कौन? वो घोड़ा जिस पर अरम बैठा था, और उसको नीचे फेंक कर घोड़ा वहां से फरार हो जाता है। इधर मुराद पीछे से भागता हुआ आता है और उसको उठाता है। किसको? अरम को। और उससे पूछता है वेयर is the horse. अब उनका घोड़ा जो था वो लॉस्ट हो चुका था। अब वे बहुत घबरा चुके थे, इसलिए वे अलग-अलग डायरेक्शन में हॉर्स को ढूंढते हैं। और after futile search of an half an hour, आधे घंटे की सर्च के बाद उनको वो जो हॉर्स है वो मिल जाता है और उसको लेकर वे वापस आ जाते हैं। अब मेन प्रॉब्लम ये थी कि अब जैसे वो लेके आया तो अरम उससे फिर पूछता है, अच्छा ये तो बताओ भाई क्या तुमने इस घोड़े को चुराया है? तो उसको जवाब नहीं देता और वो कहता है कि बताओ अब इसका हम क्या करें, इसको या तो इसके वापस दे दे या फिर अगली सुबह को हमें फिर हॉर्स राइडिंग करनी है, उसके लिए इसको कहीं छिपा के रख दे। तो फाइनली वे दोनों डिसाइड करते हैं, क्या डिसाइड करते हैं? फाइनली वे डिसाइड करते हैं कि हम इस घोड़े को छुपाएंगे। इसलिए वे छुपाने के लिए एक जगह ढूंढते हैं और वो जगह है किसकी? एक वहां पर वाइन यार्ड है, ये एक खेत है जिसमें वाइन यार्ड है, लेकिन ये डेजर्टेड वाइन यार्ड है। अब इसमें खेती नहीं होती, बस सारी फसल सूख चुकी है। और इस खेत का मालिक है फेटजावियन। क्या नाम है इसका? फेटजावियन इस खेत के मालिक का नाम है, जो इस खेत का मालिक है। और यहाँ पर इसने अपना एक बार्न बना रखा है। क्या होता है? बार्न। बार्न क्या होता है? जहां पर हम फसल होती है उसको स्टोर करते हैं, उसको बार्न कहते हैं, बाड़ा कहते हैं हिंदी में। तो यहाँ पर ये इस अपने हॉर्स को लेकर आते हैं, एक फेटजावियन, ये खेत में नहीं आता और इसके यहाँ पर इसको ये छुपा देते हैं। और कई वीक्स तक अपना सुबह को आते हैं, घोड़ा निकालते हैं और उसको दौड़ाते हैं बारी बारी। और जितनी भी बार अरम उस पर बैठता है हॉर्स पर, वो हर बार उसको सीधे रास्ते ना ले जाके कहाँ फील्ड में से लेके चला जाता है और उसको नीचे गिरा देता है और फिर हॉर्स लॉस्ट हो जाता है। और फिर वे आधे घंटे तक उसको ढूंढते हैं, फिर हॉर्स मिलता है और फिर उसको कहाँ पर फैटजावियन के खेत में या कह सकते हैं बार्न में उसको छिपा देते हैं। डेली का इनका यही रूटीन है। महीनों बीत गए, अब एक महीना बीत गया ये काम होते होते। तो एक दिन होता यह है, जैसे ही अरम घर पे था तो दोपहर के टाइम, आफ्टरनून के टाइम अरम के घर पर कौन आता है? इसके अंकल आते हैं। कहां पर? अरम के घर पर। अब जो ये गैरो ट्राइब के इंसान हैं, इनकी एक खास बात है कि ये हॉस्पिटैलिटी बड़ी अच्छी करते हैं। इनके घर कोई चले जाओ, जाते ही कॉफी वॉफी पूछेंगे, चाय पानी पूछेंगे, वही काम है इनका। अब ये तो वैसे भी इसके अंकल हैं, किसके? अरम के। तो अरम के घर जाते हैं कौन? अंकल खुसरो। अब जैसे घर जाते हैं, घर जाते ही ये बैठ जाते हैं तो अरम की मम्मी अंकल खुसरो के लिए क्या लेके आती है? कॉफी लेके आती है, एक सिगरेट लेके आती है और अपना बैठ के अपना धुआं उड़ाते हैं, अपना कॉफी पीते हैं, आराम से बैठते हैं। अब थोड़ा हम अंकल खुसरो के बारे में समझ लें तो अंकल खुसरो एक रेस्टलेस पर्सन है, इनको जल्दी ही गुस्सा आ जाता है और ये अपने सामने किसी को बोलने भी नहीं देता, कोई इनके सामने ऊंची आवाज में बात कर दे। और इनका एक तकिया कलाम है, अगर कुछ हो गया तो क्या हो गया, हानि थोड़ी हुई है, हर जगह ये यही बात लगाते हैं। तो यहाँ पे अंकल खुसरो बैठे हैं और इनका जो सिर है, जो ये सैन जैक्विन वैली जिसकी हमने बात की है, इनसे बड़ी मूछें और इनसे बड़ा सिर पूरी सैन जैक्विन वैली में किसी का है ही नहीं, और इनसे ज़्यादा सन की टाइप का इंसान इस पूरी सैन जैक्विन वैली में है ही नहीं। और इसी के गुण किस में आ चुके हैं? मुराद में आ चुके हैं। वो भी क्रेजी है, वो भी क्रेजी है, पगला इंसान है, वो भी उल्टे सीधे काम करता है फिरोजा। ये है इसमें, इसमें आगे, इसलिए इसको crazy streak of the family बताया गया है। अब जो मुराद है, मुराद के फादर का नाम है जोराब। अब जोराब की बात करें तो जोराब एकदम सिंपलेंटन इंसान है ना, एकदम सिंपल काइंड इंसान है, लेकिन अगर उसके अगेंस्ट यदि हम देखें, इसका नेचर बिल्कुल किसके जैसा है? अपने अंकल के जैसा है। मतलब है तो ये जोराब का, बट इसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स है इसके बिहेवियर की, वो बिल्कुल इसके अंकल पर गई है। अब भाई अंकल खुसरो कॉफी पीते हैं, सिगरेट पीते हैं, आराम से बैठते हैं कि तभी एक और विजिटर इनके घर पर आता है। कौन आता है इनके घर पर? एक और विजिटर। इनके घर पर एक विजिटर आता है और वो और कोई नहीं होता, वो होता है जॉन बायरो, जो किसके घर पे आता है? नैरेटर के घर पर आता है। कौन? जॉन बायरो। और जैसे ही जॉन बायरो आता है, गाड़ी को जो आपके चैप्टर में नाम लिखा है घोड़े की गाड़ी के लिए, उसको कहते हैं सुर्रे, सुरे कहते हैं घोड़ा गाड़ी। अब वो कहता है कि मेरे पास ये गाड़ी है और वह कई मील, कितने, दस मील, टेन माइल्स वो पैदल चल के कहाँ आया था? इनके घर आया था, अंकल खुसरो के, या कह सकते हैं अरम हर की फैमिली में आया था, अरम के घर पे। वहाँ पर अंकल खुसरो बैठे थे। कहता है जी मेरा घोड़ा एक महीने से मिसिंग चल रहा है, अब बताओ मैं इस सूर्य का क्या करूं, ये तो मेरे किसी लाभ की है नहीं। तो वो कहता है तो क्या हो गया फिर, घोड़ा ही तो गुम हुआ है, हानि थोड़ी हुई है कुछ। अब क्वेश्चन ये आता है कि जो ये जॉन बायरो है, ये अंकल खुसरो को ही बताने क्यों आया था कि उसका घोड़ा गुम हो गया, ये किसी पुलिस वाले के पास क्यों नहीं गया? इसके पीछे भी तो रीजन है। तो इसका रीजन यह है, ये इसलिए आया था क्योंकि ये सबसे ज्यादा ईमानदार है, ये फेमस है अपनी ऑनेस्टी के लिए। अगर इन्हें जरा सा भी कुछ पता होगा ये तुरंत बता देंगे, पुलिस वालों का तो पता ना, पैसे के पैसे ले लेंगे, काम का काम नहीं करेंगे, इसलिए यहाँ पे आया था। तो जैसे ये सब चीज किसको पता चलती है? अरम को। अब अरम सोकड़ हो जाता है, अब उसको सारी बातों का पता चल गया, अच्छा ये घोड़ा तो किसका है? जॉन बायरो का है। किसने चुराया था? मेरे भाई मुराद ने चुराया था, अभी इसके हम मजे ले रहे हैं। तो दौड़ा दौड़ा वहां से भागने लगता है। दोपहर में ही कहाँ पे जाता है? कहाँ पे जाता है भाई दोपहर में ही? <laughs> वो दोपहर में जाता है कहाँ? मुराद के पास। अब मुराद आराम से बैठा था, लेकिन यहाँ पर मुराद की एक और कैरेक्टरिस्टिक्स देखने को आती है, और मुराद की कैरेक्टरिस्टिक ये आती है कि जब वो मुराद के पास जाता है अरम, भागा भागा बड़ा होपलेस हो चुका था, घबरा गया था, तो क्या देखता है जो मुराद है अपने हाथों में एक रोबिन बर्ड लिए हुए था। रोबिन क्या होता है? एक बर्ड होता है, वो वाउंडेड था, उसको दवाई लगा रहा था। तो इससे हमें यह भी पता चलता है कि जो मुराद है वो एनिमल लवर भी है। और जब वो उसको आके कहता कि अभी अभी पता हमारे घर कौन आया था, real owner of the horse John Byro, और फिर यहाँ पे आके वो कहता है भैया अब ये घोड़ा यहाँ से तब जाएगा जब अरम घुड़सवारी सीख लेगा, बिल्कुल तेरे जैसी। तो यहाँ पर मुराद कहता है भाई मेरे जैसी घुड़सवारी सीखने के लिए कि अरम को तो घुड़सवारी सीखने में लगभग एक साल का टाइम लगेगा, इतने दिन तो हम रख नहीं सकते। तो फाइनली डिसाइड होता है कि वे सिक्स मंथ इसको रखेंगे। तो कुछ वीक्स तक वे ऐसे ही अपना करते रहते हैं हॉर्स राइडिंग। तो एक दिन क्या होता है, जैसे वे हॉर्स राइडिंग करके एक मॉर्निंग घर वापस आ रहे थे दोनों भाई घोड़े पर बैठकर, तो इनका एनकाउंटर हो जाता है किससे, जॉन बायरो से। अब जॉन बायरो सामने आ जाता है, भैया घोड़ा, ओहो। तो जाते ही पूछा अरे इतना सुंदर घोड़ा, किससे पूछता मुराद से, अच्छा ये बताओ तुम्हारे इस हॉर्स का क्या नाम है? तो मुराद कहता है इस हॉर्स का नाम है my heart, मेरा दिल। अच्छा, तो फिर वो उसको इंस्पेक्ट करता है, उसके टीथ देखता है, दांत देखता है, बड़े बारीकी से उसको इंस्पेक्ट करता है, एग्जामाइन करता है। और करने के बाद वो कहता है भाई ये घोड़ा तो मेरे घोड़े के जैसा लग रहा है और मैं इस बात की कसम खा सकता हूं, मंदिर में जाकर या कहीं भी जाकर कसम खा सकता हूं कि ये घोड़ा मेरा है, बट अगर मुझे तुम्हारी ओनेस्टी का पता ना होता, मुझे तुम्हारी फैमिली बैकग्राउंड का पता ना होता, तो मैं हंड्रेड परसेंट कसम खा लेता कि ये घोड़ा बिल्कुल मेरा है। बट अभी मुझे पता है तो ये घोड़ा मेरे घोड़े का आइडेंटिकल हो सकता है, मेरे हॉर्स का आइडेंटिकल हो सकता है, उसका कॉपी हो सकता है, जुड़वा हो सकता है। तो इतना कह के वो आगे चला जाता है। अब फाइनली जब ये उसको छुपाने के लिए आते हैं तो ये इनकी जो अंतरात्मा है, इनर कंसाइंस है, वो स्ट्राइक हो जाती है और ये सोचने लगता है भाई अब तो हमारी रेपुटेशन का सवाल आ गया, हम तो बदनाम हो जाएंगे। अब उसने देख भी लिया, तो ये फाइनली डिसाइड करते हैं कि कल हम इसको वापस कर देंगे। तो नेक्स्ट मॉर्निंग ये जाते हैं उस हॉर्स को लेकर कहां पर, जॉन बायरो के खेत में। अब जॉन बायरो का खेत कहाँ था, टेन मील दूर था। तो टेन मील जाते हैं, उसको छोड़ के आते हैं। सब काम अच्छे से हो जाता है, हॉर्स को वहां पर बांध के आ जाता है। जैसे ही वापस मुड़ता है वहां पर थे डॉग्स। अब प्रॉब्लम एक और हो गई, अब जैसे भी चलेंगे कुत्ते भौंकेंगे, इनको काटना भी शुरू करेंगे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ क्योंकि मुराद जानता था how to handle dogs, इसलिए वो उनको कुर्ची कुर्ची करके अपना चुपचाप करके वहां से वापस आ जाता है। तो फाइनली उनकी अंतरात्मा जाग जाती है, ओनेस्टी बनी रहती है, वे हॉर्स राइडिंग का मजा भी ले लेते हैं और आखिरकार उसका घोड़ा भी वापस चला जाता है। फिर उसी दिन उसी दोपहर दोबारा से जॉन बायरो कहाँ आता है, अरम के घर। अरम के घर कौन थे, अंकल खोसरो बैठे थे। उनको कहता है जी मेरा घोड़ा वापस मिल गया, लेकिन पहले से बेटर टेम्पर, टेम्पर और पेम्पर दोनों ही काम थे, टेम्पर भी था और पेम्पर, पेम्पर मतलब अच्छे देखभाल और टेम्पर का मतलब पहले से ज्यादा कंट्रोलेबल। और हट्टा कट्टा मुझे मेरा घोड़ा मिला है, मैं बहुत खुश हूं, अब मेरी जो समस्या थी उसका समाधान हो गया। तो इस बात पर फिर वो अपना वही तकिया कलाम लगाता है, कौन अंकल खोसा, अरे घोड़ा ही तो था, मिल गया तो मिल गया, क्या हो गया, हानि थोड़ी हुई है कुछ। तो इसी के साथ फ्रेंड्स हमारा जो चैप्टर है ये कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करना मत भूलना। मिलता है कल एक नए चैप्टर के साथ। Okay, bye bye.